हेलो फ्रेंड्स, मैं विष्णु RK EXAM CRACKER के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की क्लास में मैं आपके साथ ssc Stenographer जो कि अक्टूबर 2023 में एग्जाम हुआ है उसके जनरल अवेयरनेस के सभी छः शिफ्टों के जो 300 क्वेश्चन पूछे गए हैं उन उनको लेकर आया हूं। और ये हमारी इससे रिलेटेड सेकंड क्लास है। इससे पहले हमारी फर्स्ट क्लास में मैंने आपके साथ पहले जो 100 क्वेश्चन है वो डिस्कस किए थे। तो इन क्वेश्चंस को, इन सभी वीडियोज को जो है आप ध्यान से देखिए। आपके आने वाले SSC CHSL, Delhi police, GD constable के एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वहाँ पर आपको यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इसलिए बार बार इन क्वेश्चन को देखिए और सभी वीडियो जिससे पहले की वीडियो और जो नेक्स्ट वीडियो मैं लेकर आऊँगा उन सभी को आप बार बार देखिए, क्योंकि यहाँ से आपको क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में ज़रूर मिलेंगे। क्योंकि कई क्वेश्चन, काफ़ी क्वेश्चन जो है प्रेजेंट जो अभी एग्जाम चल रहे हैं ssc के, इस पैटर्न पर बेस्ड जो है काफ़ी क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो ध्यान से इनको देखिए, अच्छे से याद कर लीजिए ताकि आप पेपर में जो है अच्छे से सही करेक्ट आंसर चूज कर सके। तो देखते हैं आज के हंड्रेड क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है, ये कॉलम ए और कॉलम बी में कुछ डाटा दिया गया है, उसको आपने मिलाना है, फिर करेक्ट आंसर चूज करना है। कॉलम ए में आपको भूपर्पटी के कोई तत्व दिए गए हैं, ये एलिमेंट्स दिए गए हैं, फिर उनका परसेंटेज बताना है। तो ऑक्सीजन है जो, उसका परसेंटेज आपका कितना होता है? ऑक्सीजन का परसेंटेज लगभग सभी को पता हुआ, लगभग ये होता है 47 के परसेंट। सिलिकॉन का आपका 28 परसेंट, फिर आपका जो एल्यूमिनियम है वो आपका लगभग 8 परसेंट के लगभग होता है, और आयरन जो है आपका सबसे कम होता है, डी ऑप्शन यानी 5 परसेंट। तो मिलेगा आपका ऑक्सीजन आपका 47 परसेंट, सिलिकॉन है जो आपका वो है आपका 28 परसेंट, सेकंड पे सिलिकॉन, थर्ड पे फिर आपका एल्यूमिनियम 8 परसेंट और आयरन आपका 5 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, कौन सा ऑर्थोपोडा संघ का सदस्य नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पूछा गया है जो बायोलॉजी का ये आपका क्वेश्चन है। ऑर्थोपोडा सॉरी ऑर्थोपोडा जो संघ है, एक ग्रुप है, उसका सदस्य नहीं है, तो घोंघा जो है वो ऑर्थोपोडा का सदस्य नहीं होता। भारतीय रिजर्व बैंक जो आरबीआई है उसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ? आरबीआई का राष्ट्रीयकरण है जो वो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। दिसंबर 2022 में किसने गुजरात के सत्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? तो दिसंबर 2022 में जो गुजरात के सत्रहवें मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं भूपेंद्र रजनीकांत पटेल, यानी बी आर पटेल, भूपेंद्र रजनीकांत पटेल। निम्नलिखित में किस गायक को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? तो जो लता मंगेशकर जी हैं उनको भारत रत्न मिला हुआ है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, हड़प्पा की जो सभ्यता थी उसमें जल निकासी व्यवस्था के बारे में कुछ कथन दिए गए हैं, उनमें से बताना कौन सा सही है।
हड़प्पा के जो अधिकांश शहर थे उनमें घरों के बाहर खुली जल निकासी की व्यवस्था थी, तो ये कथन आपका गलत है। फिर हड़प्पा सभ्यता में जल और अपशिष्ट घरों के बाहर स्थित नालियों से निकलकर मुख्य भूमिगत नाली में चला जाता था, तो ये व्यवस्था वहाँ पर थी। तो ऑप्शन टू बिल्कुल करेक्ट होगा, कथन टू सत्य है। केंद्र शासित प्रदेश जो कि लद्दाख है उसकी झांकी नई दिल्ली में राजपथ पर पहली बार किस वर्ष प्रदर्शित की गई? जो नई दिल्ली में जो 26 जनवरी के मौके पर जो है लद्दाख की झांकी पहली बार 2021 में प्रदर्शित की गई थी। निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र की कला को उस्ताद अल्लाह रखा कुरैशी ने लोकप्रिय बनाना लोकप्रिय बनाया है? तो उस्ताद अल्लाह रखा कुरैशी ने तबला को, तबला एक वाद्य यंत्र है, उसको जो है लोकप्रिय बनाना, ये तबला के प्रमुख वादक है। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से किस राज्य में स्तरीय नृत्य शैली प्रसिद्ध है? देखिए जो फोक डांस होते हैं, नृत्य होते हैं राज्यों के, वो काफ़ी यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके डांस फॉर्म से रिलेटेड। फिर जो नर्तक है उनके नाम, फेमस जो नर्तक हैं, जो हमारे डांसर्स हैं फेमस अलग अलग डांस के, उनके नाम, इन सभी से क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जा रहा है। तो स्तरीय जो नृत्य है वो असम राज्य का नृत्य है। Is if God was a banker पुस्तक किसने लिखी? If was God was a banker पुस्तक जो है वो रवि सुब्रमण्यम जी ने लिखी है। भारत ने दूसरी बार एशियाई खेलों का आयोजन किस वर्ष में हुआ? सबसे पहले तो पहले एशियाई गेम उन्नीस सौ इक्यावन में खेले गए थे, दूसरी बार एशियाई खेल भारत में उन्नीस सौ बयासी में हुए थे। इंडिया गेट जिसे अखिल भारतीय युद्ध स्मारक भी कहा जाता है, उसको डिजाइन किसने किया था? तो जो इंडिया गेट जिसको अखिल भारतीय युद्ध स्मारक भी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है, इसका दूसरा नाम है ये। तो उसका डिजाइन जो है एडविन लुटियंस ने तैयार किया था। दो या दो से अधिक राज्यों के बीच जो विवाद होता है, कोई झगड़ा होता है, तो सर्वोच्च न्यायालय के खाली स्थान के अधीन आता है। तो ये सर्वोच्च न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट का मौलिक अधिकार है, जो मौलिक क्षेत्राधिकार है, फंडामेंटल उसका जो क्षेत्राधिकार है उसके अंडर में आता है। भारत का जो योजना आयोग है 2011-12 के डाटा के अनुसार चंडीगढ़ में जो गरीबी रेखा से नीचे की जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो 2011-12 का जो सेंसस था उसके डाटा के अकॉर्डिंग पूछा गया है। तो चंडीगढ़ में जो गरीबी रेखा से नीचे की जनसंख्या का प्रतिशत था उसमें वो था इक्कीस पॉइंट आठ एक प्रतिशत। निम्नलिखित में से किस अधिनियम को मोर्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है? तो जो भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का है ये, इसको मोर्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है। तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन अधिनियम जो कि उन्नीस सौ बानवे में आया था, उसके माध्यम से सरकार ने किस अनुच्छेद में जो है वर्णित संवैधानिक दायित्वों को पूरा किया? तो इसमें जो आर्टिकल था, जो अनुच्छेद था, वो था आर्टिकल 40।
भारत में कृषि भूमि पर अत्यधिक दबाव के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारणों को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? कुछ कारण दिए गए हैं, कौन से जिम्मेदार हैं कृषि भूमि पर जो अत्यधिक दबाव प्रेशर बढ़ रहा है उसके लिए। तो पहला विरासत का अधिकार, तो ये करेक्ट है। अल्प अलाभकारी भूमि जोत का अधिकार, भूमि का विभाजन, बहुफसल, तो एक दो और तीन ए बी सी तीनों जो है इसके लिए जो है जिम्मेदार है। चौथा आपका बहुफसल वो जिम्मेदार नहीं है, तो ए बी सी आपका करेक्ट होगा। शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली किस स्थिति में वास्तविक आंतर फैक्टर प्रोटीन या आपके आमाशय की परत में इसे बनाने वाली कोशिकाओं पर हमला करती है? तो ये प्राणी परनाशी अरक्तता यानी परनीशियस एनीमिया की जो बीमारी होती है उस केस में इसमें ऐसा होता है हमारी बॉडी में। निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? दो कथन दिए गए हैं, बताना कौन सा सत्य है। जो शास्त्रीय नृत्यों में रस और भाव जैसी भारतीय तकनीकों की उत्पत्ति भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में हुई है, बिल्कुल करेक्ट है। भरतनाट्यम की उत्पत्ति उड़ीसा में हुई है, तो ये उड़ीसा में नहीं हुई है, बिल्कुल करेक्ट जो है सिर्फ एक कथन सत्य है। सौर ऊर्जा भंडारण अक्षमता वाली मोमबत्तियां और पैराफिन मोम बनाने के लिए 20 कार्बन परमाणुओं से बना कौन सा असंतृप्त एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन उपयोग किया जाता है? तो इसमें जो सौर अक्षमता से बनने वाली मोमबत्तियां हैं और पैराफिन मोम बनाने के लिए जो 20 कार्बन परमाणु से बनने वाली एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन है उसका नाम है आइकोसेन। गोल की आत्मकथा है, गोल एक पुस्तक का नाम है, वो किसकी आत्मकथा है? तो ये मेजर ध्यानचंद जी की आत्मकथा है। और मेजर ध्यानचंद जी का जो जन्मदिन है वो खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है, सॉरी खेल, हाँ खेल दिवस के रूप में। गुगा नवमी हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, यूपी, हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाने वाला त्यौहार है। इसे खालिस्तान के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है, तो इसे नाग पूजा के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है गुगा नवमी को। मानक तीरंदाजी स्पर्धा में प्रयुक्त होने वाले लक्ष्य में कितने वृत्त क्षेत्र होते हैं? जो एक स्टैंडर्ड तीरंदाजी स्पर्धा होती है उसमें जो वृत्त क्षेत्र होते हैं वो कुल दस होते हैं। जब आरबीआई रेपो दर को कम करने का निर्णय लेता है तो मुद्रा आपूर्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जब आरबीआई रेपो रेट को कम करेगा तो जो मुद्रा आपूर्ति है उसमें बढ़ोतरी होगी। जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ में भारत की जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थी उस समय इंदिरा गांधी, उन्होंने कृषि में हरित क्रांति की प्रभावशालीता को प्रभावशीलता को आधिकारिक रूप से दर्ज करने के लिए खालिस्तान नाम से एक डाक टिकट जारी किया था। तो ये गेहूं क्रांति के नाम से इन्होंने उन्नीस सौ अड़सठ में डाक टिकट जारी किया। तो साल भी याद रखना है, आपकी शिफ्ट में जो है आपके एग्जाम में साल पूछा जा सकता है। उन्नीस सौ अड़सठ में ये डाक टिकट जारी की। भारत का जो योजना आयोग है दो हज़ार ग्यारह बारह सॉरी जो <coughs> आपका जो सेंसस था 2011-12 का, उससे डाटा से जो है काफ़ी क्वेश्चन यहाँ आए हैं आपके, तो उसको आपको ध्यान से पढ़ना है आपके एग्जाम के लिए। उस डाटा के अनुसार जो राज्यों में निम्नलिखित में से किस समूह में गरीबी रेखा के नीचे की जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक था? तो छत्तीसगढ़ और जो झारखंड राज्य है, इन दो राज्यों में सबसे जो गरीबी रेखा के नीचे के लोग हैं वहाँ का प्रतिशत ज़्यादा था। किस परत में ओजोन होती है? जो ओजोन लेयर है वो आपकी समताप मंडल में होती है। ये बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है। कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है? जो वाइस प्रेसिडेंट है उनके निर्वाचन से संबंधित आर्टिकल है आर्टिकल 66। पश्चिम बंगाल के जो मैंग्रोव के वन है उनको क्या कहा जाता है? पश्चिम बंगाल के मैंग्रोव वनों को सुंदरबन बोला जाता है। भारतीय ओलंपिक संघ किससे संबंध है? भारतीय ओलंपिक संघ जो है वो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, इंटरनेशनल ओलंपिक जो समिति है, कमेटी है, उससे संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सिंहली श्रीलंकाई वृत्तांत है जो मौर्य साम्राज्य का एक महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत है? तो मौर्य साम्राज्य के बारे में ऐसा श्रीलंकाई वृत्तांत वो है महावंश। कुछ कोशिका प्रकारों में कौन सी संरचना परत मुख्य रूप से सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज और लेग्निन जैसे कार्बोहाइड्रेट के चार अनुपात तीन अनुपात तीन के अनुपात में जो है और मोम जैसे कुछ वसायुक्त पदार्थों से बनी है? तो ये बनी आपकी कोशिका भित्ति, सेल वॉल। किस पेशवा ने, कौन से पेशवा राजा थे जिन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ बेसिन की संधि, जिसको दूसरा नाम है वसई की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो ये पेशवा राजा थे बाजीराव द्वितीय पेशवा। विजयनगर साम्राज्य में आय का मुख्य स्रोत क्या था? विजयनगर साम्राज्य में जो आय का मुख्य स्रोत था वो था भू राजस्व। जो लैंड से टैक्स था उससे जो राजस्व कलेक्ट होता था वो वहाँ पर मुख्य सोर्स था। 1833 ईस्वी में जो कार्ल फ्रेडरिक गॉस और विलियम एडवर्ड बेवर थे, उन्होंने किस उपकरण का आविष्कार किया था? तो इन्होंने विद्युतीय चुंबकीय टेलीग्राफ का आविष्कार किया था 1833 में। मार्च 2023 तक जानकारी के अनुसार, तो मार्च 2023 तक पूछा इसने, केंद्रीय पर्यटन मंत्री कौन है? वो है जी किशन रेड्डी। निम्नलिखित में किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन, गरीबी हटाओ और आत्मनिर्भरता को प्रमुख योजना उद्देश्यों के रूप में घोषित किया गया? तो इन दोनों को घोषित किया गया पांचवी पंचवर्षीय योजना में, फिफ्थ जो फाइव ईयर प्लान है उसमें। राष्ट्रीय जो भारतीय शास्त्रीय नृत्य संस्थान है उसके द्वारा कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? तो ये अभिनंदन सरोजा पुरस्कार जो है भारतीय शास्त्रीय नृत्य संस्थान द्वारा प्रदान किया जाता है। श्री एस एल भैरप्पा ने किस क्षेत्र में उच्च कोटि की विशिष्ट सेवा के लिए वर्ष 2023 में पद्म भूषण प्राप्त किया? जो पद्म भूषण दिया गया वर्ष 2023 में श्री एस एल भैरप्पा को, उनको साहित्य एवं शिक्षा जो कल्चर एवं एजुकेशन के फील्ड में दिया गया है। डीएफसी की फुल फॉर्म पूछी गई है। डीएफसी की फुल फॉर्म है आपकी detritus food chain, DFC detritus food chain.
श्री नारायण गुरु ने जाति और धर्म के आधार पर होने वाले भेदों को निरर्थक माना है और सभी के लिए एक जाति, एक धर्म और एक भगवान के सिद्धांत का उन्होंने समर्थन किया है। तो इस सिद्धांत का किसने समर्थन किया है यह भी याद रखना है, श्री नारायण गुरु ने। और वह निम्नलिखित में से किस संगठन से संबंधित थे? उनका जो संगठन था उसका नाम था श्री नारायण धर्म परिपालन योगम। निम्नलिखित में से कौन सी एक धातु अक्षारीय मृदा धातु नहीं है? तो नहीं है पूछा गया तो सोडियम यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, एन ए सोडियम। महाभाष्य के लेखक कौन थे? महाभाष्य पुस्तक के लेखक पतंजलि थे और ये प्राचीन भारत की एक पुस्तक थी। इनमें से कौन तमस नामक उपन्यास के रचयिता है? तमस नामक जो उपन्यास है, नॉवल है, उसके रचयिता हैं भीष्म साहनी। लिम्बाराम किस खेल से संबंधित है? लिम्बाराम जो, जो कि आपके स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, वो तीरंदाजी के खेल से संबंधित है। निम्नलिखित में से किस उद्योग में बिक्री के उद्देश्य से पादपों और पशुओं की कुछ निश्चित प्रजातियों का प्रजनन और वर्धन किया जाता है? तो ये है आपका जननिक। जननिक में जो है उद्योग में बिक्री के उद्देश्य से जो पादप और पशु हैं उनके प्रजातियों का प्रजनन और वर्धन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मिलान करना है आपको। यहाँ पर चार राष्ट्रीय उद्यान दिए गए हैं और वो किसके लिए फेमस है ये बताना है। जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है वो आपका शेर यहाँ पर सबसे ज़्यादा मिलते हैं। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान में आपको जो है हाथी सबसे ज़्यादा मिलते हैं। जो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है वहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको साइबेरियन क्रेन मिलते हैं और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में आपको गैंडे सबसे ज़्यादा मिलते हैं। काजीरंगा आपका असम में है, सबसे ज़्यादा गैंडे मिलते हैं। तो इस तरह से ये आपका ऑप्शन करेक्ट होगा। तो इस तरह से आपको सब पता होना चाहिए। पद्यभूषण गुरु वेम्पति चिन्ना सत्यम पद्यभूषण अवार्ड से सम्मानित है गुरु वेम्पति चिन्ना सत्यम। उन्होंने निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली में सैकड़ों छात्रों को प्रशिक्षित करने के लिए प्रसिद्ध है? तो वो कुचिपुड़ी के लिए, कुचिपुड़ी जो नृत्य शैली है उसके लिए ये ट्रेनिंग देते हैं छात्रों को। सक्रिय विलेय परिवहन द्वारा जो निर्मित प्रसारणी प्रवणता की प्रक्रिया है, प्रतिक्रिया है, उसमें कोशिका झिल्ली में जल परिवहन किस चैनल प्रोटीन का प्राथमिक कार्य है? तो ये आपका एक्वापोरिन प्रोटीन का। द्वितीय जो पंचवर्षीय योजना थी उसके दौरान विदेशी सहयोग से कितने एकीकृत इस्पात संयंत्र स्थापित किए गए? तो टोटल तीन यहाँ पर इस्पात केंद्र स्थापित किए गए थे भारत में। और ये विदेशों से सहायता, किसी को जो है रसिया से, ब्रिटेन से, तो अलग-अलग देशों, जर्मनी से भी सहायता से हमने जो है इस्पात संयंत्र स्थापित किए हैं। कौन से अनुच्छेद के तहत समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करने का प्रावधान है? तो अनुच्छेद उनतालीस ए, थर्टी नाइन ए जो आर्टिकल है उसके तहत समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करने का प्रावधान है।
खालिस्तान ने खालिस्तान में दूसरे ओलंपिक खेलों की मेजबानी की। तो फ्रांस ने 1900 वर्ष में जो है दूसरे ओलंपिक जो खेल हुए थे उनकी मेजबानी की थी, ये फ्रांस में हुए थे। एशियाई खेलों की मेजबानी करने वाला पहला देश भारत था, नई दिल्ली में उन्नीस सौ इक्यावन में ये गेम्स हुए थे। हॉर्नबिल महोत्सव के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? हॉर्नबिल महोत्सव जो है उत्तर पूर्वी राज्य नागालैंड में मनाया जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। यह महोत्सव जनवरी के महीने में मनाया जाता है, ये गलत है आपका। इस महोत्सव के नाम की जो उत्पत्ति हुई है वो इस राज्य की लोक कथाओं में वर्णित हॉर्नबिल नामक एक पक्षी के नाम से हुई है, ये भी करेक्ट है। तो ए और सी करेक्ट है, बी आपका गलत होगा यहाँ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसके पहले अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? ये सबको पता होगा, व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी इसके जो है पहले अध्यक्ष थे कांग्रेस के, उन्नीस सौ पचासी में ये बना था। हिंदू पौराणिक कथा के अनुसार जो गुड़ू गुड़ी पड़वा उत्सव है वो गुड़ी का क्या अर्थ है? तो गुड़ी पड़वा जो उत्सव है, त्यौहार है, उसमें गुड़ी का अर्थ होता है विजय का प्रतीक। संश्लिष्ट फाइबर होते हैं जो प्रत्यास्थलक, पॉलीमर और परिशिष्ट क्रियक मध्यवर्ती सभी खालिस्तान उद्योगों के उपसमूह हैं। तो ये है पेट्रोकेमिकल टाइप के उद्योग इंडस्ट्री से रिलेटेड। निम्नलिखित में से किस स्थिति में विशेषकर प्रारंभिक गर्भावस्था के दौरान आयोडीन और थायराइड हार्मोन की कमी के कारण गंभीर शारीरिक और मानसिक मंदता हो जाती है? तो ये होती है क्रेटिनिज्म में, जिसको हिंदी में अवटुवामनता बोला जाता है। संरचनात्मक भूविज्ञान किससे संबंधित है? संरचनात्मक भूविज्ञान जो है वो सेल संरचनाओं के विकास के रूप, उनके वर्गीकरण तंत्र और कारण से संबंधित है। Abba God's greatest gift to us book का नाम है Abba God greatest gift to us, किस महान संगीतकार के पुत्रों द्वारा लिखा गया? तो ये अमजद अली खान के जो पुत्र हैं उन्होंने मिलकर ये लिखी है। निम्नलिखित में से कौन सा वेद है जिस जिसमें कृष्ण और शुक्ल दो पाठ भेदों में उपलब्ध है और उसमें सार्वजनिक या व्यक्तिगत रूप से की जाने वाले अनुष्ठान विधियों का वर्णन है? तो ये आपका यजुर्वेद है। द माउंटेन ऑफ लाइट उपन्यास की लेखिका कौन है? जो माउंटेन ऑफ लाइट उपन्यास है, नोवेल है, इसकी लेखिका है इंदु सुंदरेसन। द अनफॉरगेटेबल्स किस गजल गायक के अर्ध शास्त्रीय संगीत का संग्रह था? द अनफॉरगेटेबल्स जो है वो जगजीत सिंह जी, जो कि काफ़ी फेमस इंडिया के जो गजल गायक हुए हैं, उनके शास्त्रीय संगीत का संग्रह था। तो जो नॉवेल्स हैं, बुक्स हैं, किसी की ऑटोबायोग्राफी है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत आ रहे हैं, तो इनको भी आपको सबको पढ़कर जाना है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य के लिए पद्मश्री 2023 से सम्मानित किया गया? तो रानी मचैया जी हैं, उनको जो है नृत्य में 2023 का पद्मश्री पुरस्कार मिला है। कौन सा प्रोटोजोआ नहीं है? तो स्काइपा जो होता है वो प्रोटोजोआ नहीं होता।
भारत की जो भौतिक विशेषताओं के संदर्भ में कयाल क्या होता है? कयाल यहाँ पर एक अप्रवाही जल होता है। मार्च 2023 तक जानकारी के अनुसार केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री कौन है? तो ये थे आपके अनुराग ठाकुर जी। ऊर्जा संरक्षण विधेयक 2022 में क्या शामिल नहीं है? जो ऊर्जा खपत मानकों के दायरे को कम करना, ये उस विधेयक में शामिल नहीं है। राज्य की विधानसभा के समक्ष जो प्रतिवर्ष वार्षिक वित्तीय विवरण कौन प्रस्तुत करवाएगा? जो राज्यपाल होते हैं, गवर्नर होते हैं राज्य के, वो विधानसभा के समक्ष जो है प्रतिवर्ष हर साल जो है एक वार्षिक वित्तीय विवरण जो है प्रस्तुत करवाएंगे। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर, तो ये आपकी 78.98%। निम्नलिखित में किस खाद्य में एक रासायनिक खतरा माना जाता है? कीटनाशक जो अवशेष होते हैं उसे खाद्य में एक रासायनिक खतरा, एक केमिकल डेंजर जो है माना जाता है। किस सुल्तान ने सामंतों की शक्ति को कमजोर करने के लिए विनियमनों की एक श्रृंखला तैयार की थी? जो अलाउद्दीन खिलजी है, अलाउद्दीन खिलजी ने सामंतों की शक्ति को कम करने के लिए, उनको कमजोर बनाने के लिए विनियमनों की एक श्रृंखला तैयार की थी। भारत में जो हवाई परिवहन है वो किस वर्ष शुरू किया गया था? भारत में हवाई परिवहन 1911 में शुरू किया गया था। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के दौरान जो इस्पात के उत्पादन में सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र की हिस्सेदारी क्या थी? तो जो सार्वजनिक क्षेत्र की वो छियालीस परसेंट और चौवन प्रतिशत आपकी जो है निजी क्षेत्र की हिस्सेदारी थी उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के दौरान। मुद्रा आपूर्ति के संबंध में कथन बताने हैं कौन से सही है। मुद्रा आपूर्ति जो है किसी विशेष समय में जनता द्वारा रखे हुए धन की कुल मात्रा को संदर्भित करती है, तो बिल्कुल करेक्ट है। मुद्रा आपूर्ति एक प्रवाह अवधारणा है, ये आपका गलत है। एम वन मुद्रा आपूर्ति का सबसे तरल उपाय है, ये करेक्ट है। तो एक और तीन करेक्ट है, दूसरा आपका यहाँ पर गलत होगा। अनिंदिता नियमों नियोगी अनाम ने निम्नलिखित में से किस श्रेणी में राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार प्राप्त किया? जो कथक नृत्य है उसमें अनिंदिता नियोगी अनाम ने जो है राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार प्राप्त किया है। भारत का सबसे बड़ा स्तूप कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा जो स्तूप है वो है केसरिया स्तूप। उस तत्व की पहचान कीजिए जिसका परमाणु क्रमांक सात है, तो नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात है। एनी बेसेंट की जो होम रूल लीग है, होम रूल लीग है, वो भारत के किस स्थान पर केंद्रित थी? तो एनी बेसेंट की होम रूल लीग जो है वो मद्रास में थी और महाराष्ट्र में आपकी जो थी वो बाल गंगाधर तिलक की थी। रावी, चिनाब, झेलम किस नदी की सहायक नदियां हैं? रावी, चिनाब और झेलम तीनों जो है सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। भारत में 1960 से 1980 के दशक में जो परमिट लाइसेंस राज का प्रमुख उद्देश्य है वो क्या था? जो सरकार द्वारा निजी कंपनियों को वस्तुएं बनाने की अनुमति देना, उनको परमिशन देना, ये या ये जो है परमिट लाइसेंस राज का जो है प्रमुख उद्देश्य था, मेन एम था उसका।
किसने 641 ईस्वी में चीनी दरबार में अपना राजदूत भेजा था? जो हर्षवर्धन थे, राजा हर्षवर्धन, उन्होंने उन 641 ईस्वी में चीनी दरबार में अपना राजदूत, अपना एम्बेसडर भेजा था। मुद्रा आपूर्ति की अवधारणा में एम फोर किस चीज़ को संदर्भित संदर्भित करता है? तो जो एम फोर होता है वो एम थ्री प्लस कुल डाकघर जमा राशियों को शो करता है। स्त्रिया के एकांकी नाटक को क्या कहते हैं? स्त्रिया जो नृत्य होता है ये आसाम का नृत्य है, ये भी आपका क्वेश्चन आया था। इसके एक एकांकी नाटक को अंकिया नाट कहा जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष शुरू किया गया? द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है उन्नीस सौ पचासी में शुरू किया गया। ये कोच के लिए होता है। I know why the cage bird sings, I know why the cage bird sings, ये किसकी आत्मकथा है? ये माया एंजलो की आत्मकथा है। हड़प्पा नगरों के निम्नलिखित समूहों में से किस समूह में अग्निवेदियां पाई गई है? तो हड़प्पा के जो कालीबंगा और लोथल जगह है वहाँ से जो है अग्निवेदियाँ पाई गई हैं। तो हप्पा हड़प्पा के जो प्रमुख अवशेष हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। भारत के अधिकांश शास्त्रीय नृत्य रूपों की उत्पत्ति खालिस्तान से हुई। भारत के जो सभी शास्त्रीय नृत्य हैं मैक्सिमम, उनकी उत्पत्ति जो है नाट्य शास्त्र से हुई है। रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? रंगास्वामी कप जो है हॉकी का एक कप है। फरवरी 2023 में नीति आयोग के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में कार्यभार किसने ग्रहण किया? फरवरी 2023 में जो है नीति आयोग के जो नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी बने हैं वो है B V R Subrahmanyam ji. Chlorofluorocarbon C F C के बारे में कौन सा दावा सही है? सी एफ सी जो है उसका उपयोग प्रशीतक के रूप में किया जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। शतरंज का जो एकमात्र मोहरा कौन सा है जो एल आकार में किसी भी वर्ग में जा सकता है? तो जो घोड़ा होता है, शतरंज में घोड़ा होता है, वो एल आकार में किसी भी वर्ग में जा सकता है। भारत की 2011 की जनसंख्या जनगणना के अनुसार जो राज्यों के किस समूह में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत बहुत अधिक है? तो बिहार और सिक्किम में जो है 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण जनसंख्या सबसे ज़्यादा थी। इंडोनेशिया में जन्मे अमेरिकी कोशिकानुवांशिकी विज्ञानी हैं जिनका नाम है जो हिने तेजियो। उन्होंने 1956 में घोषणा की कि मानव गुणसूत्रों की सही संख्या खाली स्थान है। तो ये गुणसूत्रों की संख्या जो है छियालीस है। तो ये किसने जो है घोषणा की है? जो हिन तजियो ने की 1956 में। निम्नलिखित रसायनों में मिथाइल क्लोराइड का रासायनिक सूत्र, केमिकल फॉर्मूला पूछा गया है मिथाइल क्लोराइड का, तो C H three C L होता है। जनवरी 2023 तक हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू जो है वो जनवरी 2023 तक की जानकारी में डाटा में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। उन्नीस सौ सत्ताईस में डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सत्याग्रह शुरू किया गया? तो उन्नीस सौ सत्ताईस में doctor B R B R Ambedkar ji ने जो है महाड़ सत्याग्रह शुरू किया था।
1803 में समीकरण है, आपकी इक्वेशन है एक C equal to K P gas के लिए ये किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? ये विलियम हेनरी ने इस इक्वेशन को जो है दिया था। 2011 की जनगणना के अनुसार कुल जो वैश्विक आबादी है उसके कितने प्रतिशत जनसंख्या भारत में है? तो पूरे विश्व की 17.5 प्रतिशत जनसंख्या भारत में है। ध्रुवों और भूमध्य रेखा के पास क्षोभ मंडल की ऊंचाई क्रमशः कितनी है? तो ध्रुवों पे तो इसकी ऊंचाई क्षोभ मंडल की जो है वह है आठ किलोमीटर, भूमध्य रेखा पर आपकी अठारह किलोमीटर। तो दोनों आपको ध्यान रखना है। तो ये आज के आपके पूरे हंड्रेड क्वेश्चन थे, हमने डिस्कस कर लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमको आइडिया लग जाता है कि किन किन टॉपिक्स पे जो है ssc एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछ रहा है। करंट में आपके नृत्य शैली, उनके नर्तक हैं जो अवार्ड से रिलेटेड पद्म भूषण, पद्म भूषण सभी करंट के क्वेश्चन आ रहे हैं। आपका जो जनसंख्या का डाटा है 2011 का वो ज़रूर आप करके जाइए। तो इन क्वेश्चन से आपको आइडिया लग रहा है। इन सभी क्वेश्चन को आप बार बार देखिए और इनसे रिलेटेड जो टॉपिक है वो क्वेश्चन भी और आप करके जाइए। तो आपके लिए ये आज के क्वेश्चन थे, बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में जो है डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर आपके लिए जो इस चैनल पर इंपॉर्टेंट कंटेंट से रिलेटेड वीडियो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो लेकर आ रहा हूँ। अगर आपके लिए थोड़े भी यूजफुल हो रहे हैं या फिर आपके लिए जो है ये आपको पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए और अगर चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। इससे आपको हमारे डेली क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप बिना किसी परेशानी के हमारी डेली वीडियोस को देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स आज के इन्हीं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। Thank you.